इटावा जिले में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक संजय कुमार वर्मा के आदेश के बाद अपराधियों पर लगातार अंकुश लगाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन फिर भी अपराधी अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं। ऐसा ही एक मामला इकदिल थाना क्षेत्र के अंतर्गत से सामने आया है, जहां पर कुछ युवकों के द्वारा एक युवक के ऊपर डंडों से हमला कर दिया गया, जिससे वो घायल हो गया। आपको बता दें कि ये मामला बिरारी गांव का है। यहाँ ग्राम नगला दलप में रहने वाले श्याम सिंह का 17 साल का बेटा बिरारी गांव में बनी आटे की चक्की पर आया हुआ था। इस बात की जानकारी तीन युवकों को हुई तो वो मौके पर पहुंच गए, जहां पर उनके द्वारा डंडे से युवक के सिर पर हमला किया गया, जिसके बाद युवक जमीन पर गिर गया और एक के बाद एक उसके ऊपर डंडे बरसाए गए। वहीं आसपास के लोग मौके पर पहुंचे, जिसका उन्होंने विरोध किया तो आरोपी वहां से भाग निकले। ग्रामीणों के द्वारा घायल युवक को उसके घर तक पहुंचाया गया। दरअसल युवक के ऊपर किए गए हमले का एक वीडियो CCTV कैमरे में कैद हुआ है, जिसमें देखा गया है कि एक युवक आटे की चक्की पर खड़ा हुआ होता है, तभी पीछे से एक बाइक पर तीन युवक सवार होकर आते हैं, जिसमें से एक युवक के हाथ में डंडा होता है। डंडा लिए युवक ने सड़क पर खड़े युवक के सर पर पीछे से हमला कर दिया, जिससे वो जमीन पर गिर जाता है और उसके सिर से खून बहने लगता है। वहीं आसपास के लोग मौके पर पहुंचे, जिसका उन्होंने विरोध किया तो आरोपी वहां से भाग निकले। वहीं इस घटना को लेकर घायल के पिता के अनुसार उसके बेटे का गांव के ही कुछ लोगों से मामूली विवाद हो गया था। इसके बाद गांव के ही लड़कों ने उनके बेटे के ऊपर डंडों से हमला कर दिया। बता दें कि घायल को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसका इलाज किया जा रहा है। फिलहाल पुलिस की तरफ से इस मामले को गंभीरता से लेते हुए तीन युवकों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। Punjab Kesari टीवी के लिए इटावा से अरविंद कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।